Hello dear students, welcome to the class fourth. ये आपकी E.V.S. की बुक है, आप जानते ही होंगे, और इसका फर्स्ट चैप्टर हम स्टार्ट कर चुके हैं। इसके फाइव वीडियोस भी देख चुके होंगे आप, अगर नहीं देखे हैं तो प्लीज़ देख लीजिएगा, वरना आप पीछे रह जाएंगे। और फर्स्ट चैप्टर का नेम आपको याद रखना है, my family. और अभी आज हम करने वाले हैं इसके ऐसे क्वेश्चंस जो हमारे प्यारे और इंटेलिजेंट बच्चों के लिए हैं। इसके ऊपर लिख भी रखा है आपके लिए, questions for sharp thinkers. Sharp thinkers यानी इंटेलिजेंट बच्चे। तो जो इंटेलिजेंट बच्चे हैं वो कौन है? आप लोग। तो ये क्वेश्चन किसके लिए हुए? आपके लिए। Question one, which organ do you use to taste an ice cream, cake, butter and honey. आपसे पूछा है कि आपके कौन से ऑर्गन को आप आइसक्रीम, केक, बटर और हनी को टेस्ट करने में यूज़ करते हो। शायद आप भूल गए हो कि आपके ऑर्गन्स कितने होते हैं। फाइव होते हैं, और वो होते हैं आईज, देखने के काम आती है, नोज़, स्मेल, टंग यानी जीभ टेस्ट के काम आती है, और ईयर्स सुनने के काम आते हैं, और स्किन टच ऑफ। तो यहाँ पे आपसे जो क्वेश्चन पूछा है उसमें क्या यूज़ होगा हमारा? टंग। टेस्ट करने में क्या यूज़ होगा? Tongue. Okay, question number two, ये मिसप्रिंट है यहाँ पे, तो ये क्वेश्चन नंबर टू है और ये थ्री है। If a family consist of six seven people who are not related to one other, is this a joint family? If not तो वाई? यहाँ पे पूछा है कि, कि अगर एक फैमिली में, अगर एक फैमिली में सिक्स या सेवन पीपल हैं बट वो एक दूसरे से रिलेटेड नहीं है, मतलब एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं है, तो क्या वो फैमिली जॉइंट फैमिली होगी? अगर यस तो लिखना है यस, अगर नहीं तो आपको बताना है क्यों। तो मुझे तो लगता है कि वो जॉइंट फैमिली नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि फैमिली में चाहे वो न्यूक्लियर फैमिली हो या जॉइंट फैमिली हो, उसमें लोग एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। और अगर इस क्वेश्चन में बताया है कि रिलेटेड नहीं है तो वो एक जॉइंट फैमिली नहीं हो सकती। ओके, क्वेश्चन नंबर थ्री, ये क्वेश्चंस आपको लिखने नहीं हैं, सिर्फ सुनने हैं और लर्न रखने हैं आपको, ये आपके जनरल नॉलेज के लिए है। Does a family play role in raising a child, how? यहाँ पे पूछा है राइजिंग यानी पालन पोषण, क्या एक फैमिली का रोल होता है बच्चे के पालन पोषण में? क्या आपको लगता है कि फैमिली का, पूरी फैमिली का रोल होता है बच्चे के पालन पोषण में, या फिर सिर्फ मम्मा का होता है? आपको क्या लगता है? मुझे तो लगता है कि पूरी फैमिली का रोल होता है। कैसे? जैसे कि पापा या मम्मा पैसे अर्न करते हैं, कमाते हैं, और मम्मा तो और भी हमारे काम करती है, स्कूल बैग रेडी करती है, खाना बनाती है, कपड़े धोती है, दादा दादी हमें स्टोरी सुनाते हैं, हमारे बड़े भैया या बड़ी दीदी या अंकल हमें स्कूल छोड़ने आते हैं, लेने आते हैं। तो उन सब की अलग अलग ड्यूटीज़ हैं जो हमारे लिए हमारे लिए नहीं, हमारे बच्चों के लिए, या फिर हम खुद ही बच्चे हैं, आप तो खुद ही बच्चे हो, तो आपके रेजिंग के लिए काम आती है। ओके, तो यहाँ तक ही पढ़ेंगे हम आज के वीडियो में, और इसका होमवर्क देख लो। video number 6 का ये होमवर्क है और यहाँ से हम video नंबर 7 स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट। फिर है आज का होमवर्क। ये क्वेश्चन आपको मैं दे चुकी हूँ पिछले वीडियो में, video नंबर 5 में क्वेश्चन 1 2 एंड 3 दिया था। ओके, ये जो यहाँ तक था, यहाँ तक, लेकिन आज मैं आपको दे रही हूँ क्वेश्चन नंबर 4 जो है what are mammals, name any 5 mammals. Mammals क्या होते हैं और एनी 5 मैमल्स के नाम लिखने हैं। तो मैमल्स क्या होते हैं पहले तो आपको ये सोचना पड़ेगा। तो मैमल्स वो होते हैं जो अपने बेबीज़ को बेबी के रूप में जन्म देते हैं, मतलब बेबी के रूप में बर्थ कराते हैं। उनके बच्चे खुद उनके जैसे ही दिखते हैं जब बर्थ होता है उनका, अंडे एग्स नहीं होते वो, तो वो होते हैं मैमल्स। जैसे कि human beings and some animals give birth to their babies, यानी ह्यूमन बींग यानी हम लोग इंसान, और सम एनिमल्स यानी कुछ animals give birth to their babies. यहाँ से करना है बेटा, भूलना मत, ये तो पीछे वाला होमवर्क है, ये यहाँ से आज का होमवर्क है। और आपको भी मेरी ही तरह नीचे से स्टार्ट करना है, न्यू पेज लेने की बार बार ज़रूरत नहीं है। अगर नोटबुक भर गई है, सॉरी अगर पेज भर गया है तो कोई बात नहीं, तो आप न्यू पेज ले सकते हो, लेकिन हर वीडियो के लिए आपको बार बार न्यू पेज लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और डेट आपको वही लगानी है, मैं बार बार कह रही हूँ, जिस दिन आपको वीडियो मिलता है आपको वही डेट लगानी है, आपको इसकी मैच नहीं करनी है। They are called mammals. तो इसका मतलब ये हुआ कि हम इंसान भी क्या है, मैमल्स। 5 मैमल्स are, अब 5 मैमल्स के नाम लिखने का बोला तो देखो, देखो क्या क्या है ये। डॉग्स, डॉग के पपीज होते हैं ना, आपने देखे होंगे छोटे छोटे पिल्ले, डॉग के जैसे दिखते जब बर्थ होता है। कभी डॉग के अंडे देखे नहीं ना। फिर है काउज, तो वो मैमल है, कैट्स वो भी मैमल है, टाइगर्स भी मैमल है और लॉयंस भी। तो आपको ये इसका आंसर लिखना है। फिर है क्वेश्चन नंबर 5, इसका आंसर थोड़ा बड़ा है लेकिन आपको करना भी होगा, पढ़ना भी होगा और साथ ही साथ लर्न भी करना होगा। 2-3 बार वीडियो को देख लेना, फिर लिख लेना, तो ऑटोमेटिक लर्न हो जाएगा। और फिर भी अगर आपको डाउट लगे तो इसकी जो मोस्ट मोस्ट स्पेलिंग है जो आपको थोड़ी डिफिकल्ट लगती है उनको आप अलग से लर्न करके फिर इसको लर्न करने की कोशिश करना, तो जल्दी हो जाएगा। What is the difference between an adopted child and a foster child. आपको मैंने जब एडॉप्शन पढ़ाया था, चलिए एक बार नज़र डाल दीजिए उस पर, ये रहा, तब आपको बताया था कि एडॉप्टेड चाइल्ड क्या होता है और फॉस्टर चाइल्ड क्या होता है। एडॉप्टेड चाइल्ड वो होता है जो लीगली, अगर कोई कपल यानी हस्बैंड वाइफ किसी बच्चे को लीगली यानी गवर्नमेंट की परमिशन से डॉक्यूमेंट वगैरह रेडी करा के कोर्ट के ऑर्डर से बच्चे को गोद लेते हैं, उसे बोलते हैं एडॉप्टेड चाइल्ड उस बच्चे को। और अगर कोई फैमिली बिना किसी लीगल परमिशन के, यानी बिना किसी गवर्नमेंट की कार्रवाई के, बिना किसी कोर्ट के ऑर्डर के किसी बच्चे को गोद लेते हैं तो उसको बोलते हैं फॉस्टर चाइल्ड। चलिए तो इसको यहाँ पे डिस्क्राइब किया मैंने। A couple legally takes a child and raises him or her as their own child. This kind of child is called an adopted child. यानी एक कपल हस्बैंड वाइफ किसी बच्चे को लीगली अपने कब्जे में लेता है, अपने उसको घर में रखता है, अपने खुद के बच्चे की तरह उसका पालन पोषण करता है, तो उसे बोलते हैं adopted child. But when a couple takes another person's child into their home without becoming the child's legal parents, और इस, इससे उल्टा अगर कोई पेरेंट्स बिना किसी की परमिशन के, बिना लीगल परमिशन के किसी बच्चे को अपने घर पे रखता है, this kind of child is called a foster child. तो ये इसका आंसर है। तो आज के होमवर्क में आपके कितने क्वेश्चन हैं? क्वेश्चन नंबर फोर जो यहाँ से यहाँ पे यहाँ तक है, यहाँ तक लॉयंस तक, और क्वेश्चन नंबर फाइव ये देख लीजिए, ये है आपका यहाँ तक। इसको आप स्क्रीनशॉट लेके भी कर सकते हो और वीडियो को पॉज करके भी कर सकते हो। वीडियो को कम से कम दो तीन बार ज़रूर देख ले, क्योंकि आपको पढ़ने के लिए टाइम बहुत कम मिल रहा है वीडियो के थ्रू। वैसे घर में पढ़ने के लिए बहुत टाइम है, तो आप अपने टाइम को यूज़ कीजिए और हाथों हाथ लर्न करते रहिए, ताकि जब स्कूल खुले तो आपको अपना पढ़ा हुआ सब याद रहे और उससे आगे की स्टडी आप स्कूल में आके कर सके। Thank you.